ये देखे इतने सारे घिये मेरी टेरस गार्डन पर लगे हुए जिन में से कुछ घिये आज मैं हार्वेस्ट करने वाली हूँ तो आज के वीडियो में मैं शेर करने वाली हूँ कुछ हार्वेस्टिंग साथ ही कुछ टिप्स हार्वेस्टिंग के कब हार्वेस्ट कर लेना चाहिए सबजियों को सबसे पहले तो भिंडियों की हार्वेस्टिंग ये देखे ये भिंडी का प्लांट कितना उपर तक चला गया है तो भिंडियां तो अल्मूस्ट हर रोज हार्वेस्ट करनी चाहिए ये देखे ये इसका साइज ठीक है इसको हार्वेस्ट करने का अगर आप ज्यादा देर तक इसको लगे तेहने देंगे तो ये इसमें सीट फॉरमेशन हो जाएगी पक जाएगी और ये इसका टेस्ट वो क joue यहां रहेगा एक अलगी है तो यह भी चोपि ँर्फ की जा इसी तरह इस तरह भी एक धिंडी लगी हूई है तो आप इसका साइज भी देख सकते हैं लेकिन अभी यह विलकुल fresh है तो चलिए इसको भी harvest कर लेती हूं मैं और भिंडिया तो मैं हर रोज अर्वेस्ट करती हूं Shirts घे डालती रहती हूं कुछ भिंडिया मेरी उस तरफ. either stramy लगी यह एक पेट्टी का धकन है यहां पर मैंने पालक वगएरा लगाने की कोशिश की थी लेकिन वो ठीक से लगी नहीं है तो यह है मेरे विंका और यह है इस तरफ यह देखिए यहां पर एक वाटरमेलन भी लगा हुआ है उसको भी मैं हार्वेस्ट करूंगी लेकिन अभी भिं एंदी शायद कल चुपी रह गई और यह देखिए यह कितनी बड़ी हो गई है और यह पक गई है अब कर लेते हमाहे हिए थोड़े से करेले हार्वेस्ट होने लगते हैं तो उससे पहले ही आपको इसको हारवेस्ट कर लेना चाहिए नहीं तो इसमें बीज बन जाते हैं और फिर ये भी उतने टेस्टी नहीं रहते एक बेल लगी हुई है इस पर भी मैंने ये अभी एक करेला देखा था ये पुरानी बेल है इस पर करेलों का साइज छोटा है पहले तो इस पर करेले आये नहीं थे लेकिन अभी पीछे हमने इस पर से काफी करेले हार्वेस्ट किये इसके बाद हम करने वले हैं हा ग्यालगे हुए हैं इसके हार्वेस्टिंग करते हैं यह पहला घ्या यह देखिए और अभी इस Nana से देखते है वह एक उधर ग्या लगा हुआ है तो इसको harvest कर लेते हैं तो घिया भी जब इस पर हलकी सी लूई हो तभी इसको harvest कर लेना चाहिए जब ये green color का हो तो अभी ये green color का है light की थोड़ी सी problem है इसलिए ये आपको थोड़ा white नजर आ रहा है तो जब इसके उपर की लूई खतम होने लगती है ना तब इसके अंदर बीज बनने लगते हैं तो इसलिए पहले ही इसको harvest कर लेना चाहिए और एक घिया हम और harvest कर लेते हैं ये वाला इसको वैसे चाहें तो हम छोड़ सकते हैं एक आद दिन के लिए लेकिन इसकी लूई थोड़ी सी कम हो गई है तो चलिए इसको कल harvest करूँगी मैं अभी इसको रहने देते हैं एक बात और के अगर आपने ये घिया बरसात के मौसम में लगाए हैं तो इनको cover करना मत भूलिए मैंने इनको cover किया था ये छोटे थे लेकिन अभी ये इसका size बड़ा ह हो गया तो ये इतना portion इसका बाहर रह गया तो ये देखे इस पर कैसे insects से अटेक कर दिया है और अगर मैं आज इनको harvest नहीं करती तो ये जो अंडे दिये हुए हैं इसमें से लार्वा निकलेगा और वो सुंडियां हम बोलते हैं और वो इस फल को खराब कर देगा तो अभी हम इसको साफ कर लेंगे और घिया हमारे काम आ जाएगा ये कुछ फलियां भी लगी हुई है लेकिन अभी इनको मैं harvest नहीं करूँगी ये चोटी है सोकल तक होफुली इनका size बड़ा हो जाएगा ये परसों तक ready हो जाएगी तब मैं इनको harvest कर लूँगी कुछ बीन जुध मिर्च भी आप अगर साथ साथ harvest करते रहेंगे तो मिर्च का पौदा और flowering fruiting करता रहेगा अगर मिर्ची आप इस पर लगी रहने देंगे तो धीरे धीरे ये mature होने लगेगा प्लांट और ये आपको और मिर्ची देना बंद कर देगा ये पुदीना लगा हुआ है तो अ अभी कुछ green leaves में harvest कर लेती हूं onion के green onion तो वैसे भी आपको अपने garden में लगाना चाहिए इसको लगाने के बहुत से फायदे हैं insect attack कम हो जाता है और secondly आप इस green onion को अपनी cooking में इस्तेमाल करिए आप किसी भी चीज में इनको soups में डालिए दाल में सबजी में तड़का लग तो लीजिए बाहर से और अंदर से फिर नए लीव जो हैं वो बनते रहते हैं सो मैंने अपने बहुत से गमलों में इसी तरह से जो हमारे किचन में प्याज होता है छोटा प्याज वही लगाया हुआ है और उसी से यह जो इनके लीव हैं निकले हुए हैं जिनकी regular harvesting में करती रहती हूं और यह हैं बैंगन लगे हुए इनको भी मैचोर होने से पहले ही तोड़ लेना चाहिए यह अभी size चोटा है size कितना बड़ा हो यह तो variety बेंड करता है कुछ बड़े बैंगन होते हैं भरते वाले तो obviously आप छोटे नहीं तोड़ोगे लेकिन यह जो बैंगन है इ तो यह इसमें seed formation होने लगेगी इसका color change होने लगेगा तो बैंगन जब इस तरह से shiny हो बाहर से surface उनकी तभी उनको harvest कर लेना चाहिए अब यह बैंगन एक लगा है इसका size अभी छोटा है लेकिन यह नीचे से white होने लगा है तो इसका मतलब कि यह mature हो गया है और इसको भी harvest क नहीं होने लगा तो यह भी यह देखिए इसकी shining चली गई है तो यह भी चली नहीं गई लेकिन जा रही है तो इसको भी harvest कर लेना चाहिए तो आज मैंने इतने सारे बैंगन harvest कर लिए हैं तो चलिए overall मैं दिखाती हूं कि आज मुझे कितनी harvesting मिली है अपने terrace garden से तो यह हो ग भी kuch करेले और लगे हुए है तो वो भी तोडने के लाइक नहीं हुए थि यह हैं भेंडिया मैंने कल भी तो डी थी परसों भी तोडी थी रही है तो यह दो-तिन दिन में यह हमारे खाने लाइक सबजी चाहिए उतनी हो जाती है और यह दो गिया और साथ में हरी मिर्च मिल गई है और साथ में ग्रीन अनियन मिल गया है पालक भी लगी हुई है लेकिन उसकी आज मुझे जरूरत नहीं है तो उसको मैंने हारवेस्ट नहीं किया तो आज का वीडियो यहीं तक वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करिए शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर आपको गार्डिनिंग में इंटरस्ट है तो मैंने बहुत से वीडियो अपने चैनल पर डाले हुए हैं कि सबजियों को हम कैसे उगाते हैं और इनकी कैसे केर करते हैं इसके टिप्स भी आ बहुत बहुत धन्यवाद